बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी ज़मींदार भाइयों, किसान दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह gandum जो है वो इस वक्त बिल्कुल पकाई के आखिरी स्टेज पे पहुंच गई है। ज़्यादातर जो है वो गोल्डन हुई पड़ी है। बस आखिरी 10 से 15 दिन जो है वो आप कह सकते हैं कि ये लेगी। अकबर जो है ये तो बिल्कुल ही आखिरी स्टेज पे है, ये तो ज़्यादा से ज़्यादा हफ़्ता 10 दिन, अगर अच्छी धूप निकल जाती है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा हफ़्ता 10 दिन लेगी। ये अकबर के प्लाट हैं और इसके साथ आगे वाला ये जो है ये दिलकश है, ये अभी तक थोड़ा सा ग्रीनिश ही है, लेकिन हो रहा है, ये भी गोल्डन हो रहा है। तो आज तकरीबन 5 माह मुकम्मल हो गए हैं। तो आगे अप्रैल के जो है वो पिछले कुछ 4-5 Dino से temperature लो जा रहा है। बारिश तो नहीं हुई, बादल थे, ठंडी हवा भी थी, तो उसकी वजह से थोड़ा सा जो temperature वो लो गया है। तो मेरे ख़्याल में ये पिछले सालों की निस्बत इस दफ़ा कोई एक हफ़्ता जो gandum है ये पकने में ज़्यादा ले जाएगी, क्योंकि अभी एक हफ़्ता और पड़ा है। पिछले साल जो है ये 8 अप्रैल को कटाई हमने की थी और उससे पिछले साल जो है अगर हम याद करें तो वो मार्च के आखिरी हफ़्ते में जो हीट वेव चली थी, जिसकी वजह से एवरेज में काफ़ी असर पड़ा था, वो 4 अप्रैल को कटाई हो गई थी। लेकिन इस दफ़ा मेरा ख़्याल है कि थोड़ी सी कोई हफ़्ता 10 दिन और लेट कर जाएगी। तो इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि पिछले दिनों जो मैंने आपको gandum के सिट्टे दिखाए थे, उसमें जो अकबर है उसके दाने निकले थे 71 और जो दिलकश है उसके थे 97 और जो सुबहानी का सिट्टा मैंने आपको दिखाया था उसके थे 110 या 12 इतने थे। तो मैंने सिट्टे की लेंथ की वजह से आप लोगों को ये भी उसी वक्त ही बता दिया था कि मेरे ख़्याल में ये सिट्टे से दाने जो ज़्यादा निकलेंगे वो सुबहानी के ही होंगे। तो सिट्टे के हिसाब से जो है वो सुबहानी का नंबर जो है वो फ़र्स्ट में आ रहा है। अब देखें अल्लाह ताला करम करे, जब सारी कटाई हो जाएगी तो फिर इंशाल्लाह एवरेज भी सामने आ जाएगी।
फ़िलहाल तो ये है कि हर तरफ gandum ही gandum है और पक रही है। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला खैरियत से gandum पके, सब किसान ज़मींदार दोस्त जो हैं वो इसकी कटाई करें और अल्लाह ताला एक अच्छे एवरेज और बेहतरीन रिज़्क जो है वो अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन।